जिले की तहसील विजयपुर में ग्राम पंचायत ऊपचा में खिरकाईयों से दो लोगों के अपहरण का मामला सामने आया है। मामला शनिवार की रात 12 से 2 बजे के बीच अपनी खिरकाईयों पर सो रहे दो युवकों को पांच हथियार बंद बदमाशों ने बंदूक की नोक पर अपहरण कर जंगल की ओर ले गए, जिसकी सूचना अपहरण युवकों ने फ़ोन पर अपने मामा निवासी गांवड़ी को दी है कि हमें पांच बंदूकधारियों ने पकड़ लिया है, हम मधुखेड़ा की पहाड़ियों के ऊपर हमें ले गए हैं। इतना कहते ही मोबाइल स्विच ऑफ हो गया। उसके बाद मामा ने ऊपचा गांव में फ़ोन करके बताया कि युवकों कैरी सिंह और संजय को डकैतों के द्वारा अगवा कर लिया गया है। इसी सूचना पर गांव वालों ने जाकर देखा तो युवकों के कपड़े खिरकाई पर पड़े मिले। उसके बाद परिजनों ने गांव के चौकीदार को सूचना दी। चौकीदार ने विजयपुर पुलिस को सूचित किया। सूचना के डेढ़ घंटे बाद विजयपुर पुलिस घटनास्थल पर पहुंची एवं अपहरण युवकों की तलाश में जुटी। पुलिस दल की चार टीमों का गठन कर चारों दिशा में जंगल सर्चिंग प्रारंभ की गई एवं टेक्निकल एवं सोशल जानकारी फरियादी एवं उसके परिवारजनों के संबंध में संग्रहित किए जाने हेतु टीम अलग से गठित की गई। जंगल सर्चिंग एवं साइबर सेल की मदद से शाम छह बजे अपहृत संजय कुशवाहा पुत्र श्री निवास एवं हल्के पुत्र श्रीपति कुशवाहा को ग्राम ऊपचा के जंगल से सकुशल बरामद किया। बाद में अपहर्ताओं से साइबर इंफॉर्मेशन एवं सोशल इंफॉर्मेशन के आधार पर अलग अलग पूछताछ की गई, जिसमें दोनों के कथनों के आधार पर अपने अपहरण की घटना की झूठी साजिश रची गई थी। कहीं कोई किसी प्रकार के बदमाश नहीं थे। मामा ने बनाया प्लान। अपहृत हल्के के अनुसार देर रात खिरकाई पर सोते हुए अपहृत युवकों से उनके मामा केशव निवासी गांवड़ी एवं अरोद्र निवासी श्रीलाल कुशवाहा ने फोन कर कहा कि तुम लोग जंगल की ओर भाग जाओ और जंगल के रास्ते अरोर्द पहुंच जाना। दोनों युवक सुबह से दोपहर दो बजे तक अरोर्द गांव में ही रहे। इस बात का खुलासा जब हुआ, पुलिस ने इनके मोबाइल को ट्रैकिंग पर डालकर लोकेशन का पता चला। एसडीओपी निर्भय सिंह अलावा ने बताया कि दोनों अपहृतों के पिता श्रीपति और श्रीनिवास गांव वालों से चंदा वसूली करते थे। लोगों को भ्रमित एवं गुमराह करने के लिए साजिश रची है। छह लोगों पर हुआ प्रकरण दर्ज। पुलिस के मुताबिक पुलिस को गुमराह करने के लिए षड्यंत्रकारी आरोपियों पर भदावी की धारा एक सौ बयासी का अपराध पंजीकृत किया है। उक्त कार्रवाई में थाना प्रभारी एन के शर्मा, उप थाना प्रभारी प्रदीप शर्मा, उप निरीक्षक संदीप यादव, थाना प्रभारी की अहम भूमिका रही।